इलाहबाद द्वारा जारी यह मॉडल पेपर है 2023 का ठीक है तो बोर्ड इक्जाम का कुश्चन नंबर 4 यह ग्रामर के लिए है और यह 10 मार्क्स के लिए है ठीक है इससे 10 नंबर के कुश्चन आएंगे 10 मार्क्स का अब 10 मार्क्स में क्या होगा कर एक आप पूसर्थे ए बीख कर दी भाला शक्षन है तो मार्क्स का रिए टाइस फॉल्विंग सेंटिंश्ग इन्टो इंडारेक्ट स्पीट यह निरेशन का है इनटारेक्ट हल्ये इस पूचा जाएगा इंडारेक्टी स्पीच में चेंज करने के लिए हाएंग Canad Shire the following into passive wise passing passive wise से question आएगा two marks के लिए punctuate the following punctuation कितने marks का आएगा यह भी two marks का आएगा six marks हो गए translate the following into English यह four marks का आएगा total कितना हो गया two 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 six and four ten marks का total ten marks से पूझा जाएगा grammar चलिए पहला question देखते हैं rewrite the following sentences by changing into indirect speech तो नीचे लिखे हुए sentence को indirect speech में बदलना है करन सेट तू हर मदर करन ने अपनी मा से बोला please allow me to play please मुझे खेलने के लिए अलाव करो है न तो जब भी हम sentence को change करते हैं direct से indirect sentence में तो हमको सबसे पहले यह वाला part यानि कि reporting वर्ग नहीं देखना बलकि हमको पहले reported speech को देखना है reported speech या फिर reported clause भी इसको बोल सकते हो या फिर खाली reported भी बोला जा सकता है तो हमको reported clause को देखना है reported clause जो है वो है please allow me to play ठीक है यह sentence please लगा है तो फिर imperative sentence में आएगा imperative में order request या फिर advice में कौन सा आएगा please लगा है तो फिर request में आएगा ठीक है अगर sentence में request आ रहा है तो said to change हो जाता है किसके recording रिपोर्टेट किस रिपोर्टेट किस एकॉर्डिंग क्या हो जाएगा यहां पर करन सेट्टू की जहां पर रेक्वेस्टेट हर्मदर अब देट का यूज नहीं करना इसमें ना तो इप का यूज करना है सेंटेंस इंप्रेट्विस लिए तू को यूज करना है और फिर प्लीज का भी यूज नहीं करना है क्यूंकि प्लीज के लिए हमने यूज कर दिया है तो करन रेक्वेस्टेड हर मदर तू एलाओ और यहां पर जो multiples है है lot मी ली Bentley का सेंटेंस में कौन सा पर्सुन फेस्ट मेल में फर्स पर्सdoo को on शसले से सब्सक्पर Palmer 홈 तो हैं फर्स्ट परसन का आउबलेक्ट्य hatred होता है सब्जेक्ट कि आब्जेक्ट के मीर निन नी algumas यहाँ पर प्रोडाउन को चेंज करना है है तो सेंटेंस में जो मी वर्ड है यह ऑब जेक्ट्व केस में है प्रोणाउन तो क्या करेंगे मैं पिदी डूकरा देट्वरं के लिए करन का एक ठाफ सकते थार्ड परसन ऱ् Margidan का नेक्स्ट क्विश्टन देखेंगे चेंज द फॉल्विंग इन्टू पैसिवाइस में चेंज करना है तू माक्स के लिए यह पैसिवाइस में कैसे चेंज करते हैं सब्जेक्ट को हम ऑब्जेक्ट की जहां पर प्लेस करते हैं और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जहां पर करते हैं वर्ब वैसे ही रहती है तो हुँ को हमको पहले लेάना है यह पर क्या हो जाएगा यू और हैं किसे का है जर् autism को कैसे तो इस एम आर का यूज करना है यू तो इस लगएगा कि एम-लगएगा कि नों के बाद में तो यू के लिए हमको और काla यूज को न और नो का थर्ड फॉर्म क्या होता है नोन और नोन के बाद में फिर बाई नहीं लगता ठीक है यू आर नोन वेरीवल एड़ब भी लगा दो यू आर नोन वेरी वेल टू आई का अबजेक्ट क्या हो जाएगा मी ठीक है पैसी वाइस क्या हो गया यू आर नोन वेरी वेल टू मी आगे समझ में तो कुछ ऐसी वर्ब्स होती है जहां जो बाई नहीं लेती ठीक है यहां पर जैसे नो है तो नो के लिए क्या यू जो गया तू है ना प्लीज के ल प्लीज के लिए विद और कुछ वर्ट्स हैं और कुछ ऐसी वर्ब्स हैं अप्वाइंटेट के लिए और अब डिस अप्वाइंटेट के लिए एक और देख लेते हैं ही क्या सेंटेंस बोला मैंने इस बीहाइवियर दिस अप्वाइंटेट मी तो अबजेक्ट को पहले ले आएंगे यहां पर क्या हो जाएगा आई डिस अप्वाइंटेट क्या है वर्ब की सेकेंड फॉर में तो क्या हो जाएगा वाज आई वोज डिस अप्वाइंटेट ठीक है और disappointed के बाद में फिर भाई नहीं लगाना फिर क्या लगाना है with तो I was disappointed with और यहां पर his behavior क्या हो गया I was disappointed with his behavior तो कुछ ऐसी particular verbs होती है जिनके बाद में बाई नहीं लगाना था ना तो उसके बाद में क्या लग सकता है तो लग सकता है विद लग सकता है एट लग सकता है कि नेशन देखिए punctuate the following क्या करना है punctuate करना है punctuation यूज करना है तो सबसे पहले तो यह है कि जो sentence का स्टार्टिंग लेटर होता है वो क्रेप्टल होगा तो दा गार्डणर गार्डणर सेड तू यह फर्स्ट क्लॉज में है तो फिर कॉमा लग जाएगा और जो नेक्स्ट सेकेंड क्लॉज है वो इंवर्डिट कॉमा के अंदर आएगा दू नाट टच दा फ्लॉर्स फिर यहां पर फुलिस्ट आप रखेंगे क्योंकि यह जो है रेपोर्टिट जो क्लॉज है यह किसमें है इंप्रेट्व में तो इंप्रेट्व में फुलिस्ट आप के बाद में डबल इंवर्टेट कॉमा क्लोज हो जाएगा इसको जो है इसको जो है ट्रांसलेट करना है कल सुबह मैं पुस्तकाले जाना चाहता था सब्जेक्ट आप दे सेंटेंस कौन सा है आई वांट जाना चाहता था आई वांटेट टू गो टू लाइब्रेरी कल सुबह यस्टरड़े यस्टरड़े इन दे मॉर्निंग ठीक है बाई आई वांटेट टू गो टू लाइब्रेरी यस्टरड़े इन दे मॉर्निंग उसी समय एक मित्र मुझसे मिलने आया एक मित्र वन ओफ एक मित्र मेरा एक मित्र वन ओफ माई फ्रेंड्स ओके वन ओफ माई फ्रेंड्स यानि कई सारे दोस्तों में एक दोस्त वन ओफ मेरा एक दोस्त मुझसे मिलने आया केम टू मीट मी हम साम तक साथ रहें वी लिव्ड टूगेदर शाम तक अंटिल या तिल तिल शाम तक तिल इवनिंग ठीक है वी लिव टूगेदर तिल इवनिंग मित्र से मिलकर मैं खुश था आई वोज हैप्पी तू मीट माई फ्रेंड किन्तु पुस्त काले ना जा पाने के कारण दुखी भी हुआ But I was unhappy for not going to library. झाल झाल